मैं हूं आपके साथ पूजा मोहन पांडे और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद रहेंगे जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित साईं अमित जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है Janta TV पर आपका।
नमस्कार जी।
तो आज हम बात करने वाले हैं उस पावन पर्व की जिसे हम नवरात्र कहते हैं, यानी कि शक्ति की उपासना की बेहद खास दिन। कहते हैं इन दिनों देवी की विधि विधान से अगर पूजा अर्चना की जाए तो तमाम कष्ट दूर हो जाते हैं, आम इंसान भी सिद्धि प्राप्त कर लेता है, साथ ही उसे माँ की असीम अनुकंपा प्राप्त होती है। नवरात्र के पांचवें दिन किस देवी की करें पूजा और क्या होगी पूजा विधि, ये तमाम सवाल होंगे और साथ में इन सवालों के जवाब के लिए स्टूडियो में हमारे साथ पंडित जी मौजूद रहेंगे जो आप सभी का मार्गदर्शन करेंगे।
भोर भई दिन चढ़ गया मेरे अम्बे, भोर भई दिन चढ़ गया मेरे अम्बे, हो
तो आज नवरात्र का पांचवा दिन है। नवरात्र के पांचवें दिन मां स्कंद माता की पूजा अर्चना की जाती है। ये मां दुर्गा की नौ शक्तियों में से पांचवी शक्ति है। तो आइए जानते हैं मां स्कंद माता की पूजा के लिए क्या विधि विधान होते हैं।
नव दुर्गा आरती है माँ।
सिंहासन गता नित्यम पद्माश्रित करदव्या शुभदास्तु सदा देवी स्कंद माता यशस्विनी। Navaratri के पांचवें दिन स्कंद माता की पूजा की जाती है। देवासुर संग्राम के सेनापति भगवान स्कंद की माता होने के कारण माँ दुर्गा के पांचवें स्वरूप को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। देवी स्कंद माता की पूजा के लिए पूजा स्थल जहां पर कलश स्थापित हो, वहां पर स्कंद माता की मूर्ति या फिर तस्वीर की स्थापना करनी चाहिए। माँ स्कंद माता को फल और फूल चढ़ाने चाहिए और साथ ही साथ धूप दीप जलाकर उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि पंचोपचार विधि से देवी स्कंद माता की पूजा करना बेहद फलदायक होता है। स्कंद माता की चार भुजाएं हैं और इनकी दाहिनी तरफ की ऊपर वाली भुजा में भगवान स्कंद गोद में है। इनके दाहिनी तरफ की नीचे वाली भुजा जो ऊपर की ओर उठी हुई है, उसमें कमल पुष्प है।
सब दो दर्शन एक
बाईं तरफ की ऊपर वाली भुजा वर मुद्रा में रहती है, तो वहीं नीचे वाली भुजा जो ऊपर की ओर उठी हुई है, उसमें कमल पुष्प विराजित रहता है। ये कमल के आसन पर भी विराजमान रहती हैं और इसी के कारण इन्हें पद्मासना देवी भी कहा जाता है।
जय
Navaratri के पांचवें दिन देवी स्कंद माता की पूजा की जाती है और इनकी पूजा करने से सुख, ऐश्वर्य और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसके अलावा हर तरह की इच्छाएं भी मनुष्य की पूरी होती हैं और ऐसी मान्यता है कि देवी स्कंद माता को सफेद रंग अति प्रिय है, जो शांति और सुख का प्रतीक है। ज्योतिषीय मान्यताओं के अनुसार देवी स्कंद माता बुध ग्रह को नियंत्रित करती हैं। देवी की पूजा से बुध ग्रह के बुरे प्रभाव कम होते हैं। ये देवी अग्नि और ममता की प्रतीक मानी जाती हैं और इसलिए अपने भक्तों पर सदा प्रेम आशीर्वाद की कृपा बरसाती रहती हैं। स्कंद माता हमें सिखाती हैं कि जीवन स्वयं ही अच्छे बुरे के बीच एक देवासुर संग्राम है और हम स्वयं अपने सेनापति हैं। हमें सैन्य संचालन की शक्ति मिलती रहे, इसलिए मां स्कंद माता की पूजा आराधना करनी चाहिए। इस दिन साधक का मन विशुद्ध चक्र में अवस्थित होना चाहिए, जिससे कि ध्यान, चित्त और वृत्ति एकाग्र हो सके। ये शक्ति परम शांति और सुख का अनुभव कराती है।
तेना निज भक्ति।
तो आपने देखा और जाना कि कौन है स्कंद माता और क्या होगी उनकी पूजा विधि। लेकिन पूजा विधि को डिटेल से समझने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ पंडित जी मौजूद हैं। पंडित जी से जानेंगे। पंडित जी, क्योंकि सुबह का समय है, भक्त थोड़ी ही देर में पूजा करने के लिए जो है शुरुआत करने वाले हैं और माँ की आराधना भी करेंगे, तो आप सबसे पहले पूजा विधि बता दीजिए दर्शकों को।
देखिए, पूजा की विधि के लिए सबसे पहले तो आपको संकल्प लेना होता है।
जी।
नहा धोकर जब आप बैठते हैं आसन पे, तो आसन मैंने बताया था, आसन वही रहेगा। अगर पुरुष के लिए कुश आसन हो सकता है और पुरुष स्त्री किसी के लिए भी ऊन का आसन हो सकता है।
जी।
तो आसन का रंग जो है वो लाल हो तो बढ़िया है, पीला भी हो सकता है, लाल पीला मिक्स भी हो सकता है, शुभ होना चाहिए।
हम्म। जी।
उसके बाद बैठने के बाद जब संकल्प लेना है, मैंने जैसे बताया था पिछली बार भी कि हाथ, दाहिना हाथ ऊपर, बायां हाथ नीचे, उसमें थोड़ा सा जल रख करके संकल्प लेंगे कि आ, मैं अपना नाम, नक्षत्र, राशि, गोत्र, आज संवत बोना से प्रमादी संवत्सर चल रहा है, सुदूर दक्षिणायन में, उसके बाद फिर आपका शरद ऋतु है, अश्विन मास है, शुक्ल पक्ष है और तिथि जो है आज वो है पांचवी तिथि है, तो पंचमी तिथि।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। जी।
तो आप बताएंगे कि इतनी तिथि को मैं अपना फिर नाम नक्षत्र गोत्र अभी देवी माँ के स्कंद माता रूप का पूजन करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ।
जी।
अतः कृपा करके, हे परमात्मा, कृपा करके मुझे सहयोग करें जिससे मेरी ये पूजा निर्विघ्न पूर्ण हो और इसका फल मुझे तत्क्षण प्राप्त हो, देवी माँ प्रसन्न हो।
हम्म। जी।
ये हमेशा बोलें, आप इस कॉन्फिडेंस में ना रहें कि पूजा तो हो ही जाएगी, बहुत छोटी सी बात है।
हम्म।
कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि बहुत कॉमन सी बात है कि आपकी मेड आकर के बेल बजा दिया और आपको खोलना ही पड़ेगा।
हम्म।
हो सकता है कि आपका कोरियर आ गया, वापस जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ भी हो सकता है।
हम्म।
तो आ, कई बार तो क्या होता है कि बच्चा गिर जाता है या कोई चोट लग जाती है, कोई स्लिप करके गिर जाता है। ऐसा मैंने देखा है कि तरह तरह की बाधाएं आती हैं, इसको आप रोक नहीं सकते, आपको उठना ही पड़ता है आसन से और पूजा डिस्टर्ब हो जाती है।
हम्म।
फिर आप अशुद्ध हो गए किसी वजह से, मान लीजिए टॉयलेट में गिर गया, आप टॉयलेट में चले गए तो फिर आपको नहाना पड़ेगा, तो आपका तो गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि आप उनसे विनती करके आप निर्विघ्न पूजा हो इसके लिए ज़रूर प्रार्थना कर लें।
हम्म।
उसके बाद जल को भूमि पर गिरा दें टिप से, और उसके बाद पूजा करना स्टार्ट करना है। तो फिर क्या करना है कि एक और बात है कि अगर आप शुरू में ही संकल्प के समय ही बता दें कि किस लिए करने जा रहे हैं, तो देवी माता का किस लिए करना है इसके बारे में आपको अभी विस्तार से बात करेंगे हम लोग।
हम्म।
पहले पूजा की विधि समझ लीजिए, उनका महत्व समझेंगे तो आपको समझ में आएगा किस लिए करना है।
हम्म।
क्योंकि बिना पर्पज़ के आप कर रहे हैं तो ठीक है, कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, देवी से संबंध बना रहे हैं, लेकिन आपको सिद्धि साधना नहीं करनी है, क्योंकि आप गृहस्थ हैं तो अभी सिद्धि साधना से मतलब नहीं है, आपको कर्म करने हैं।
बिल्कुल।
तो आपके कर्म जो भगवान ने कर्म आपको दिए हैं, जिस माहौल में आपको भेजा है, आपके पिता के प्रति, माता के प्रति, अपनी पत्नी के प्रति, अपने पुत्र पुत्री के प्रति और जो भी आपके सगे संबंधी उनके प्रति जो भी कर्म धर्म है, उत्तरदायित्व है, इन सबका निर्वाह करना है।
हम्म। हम्म।
यही बहुत बड़ी पूजा होती है, क्योंकि आप आए हैं पर्पस से कर्म करने के लिए, और कर्म करेंगे उसके बाद ही आप फ्री हो सकते हैं।
हम्म।
तो कितनी भी कोशिश कर लें, देवी भी अगर रामकृष्ण परमहंस जब देवी के साथ बात करते थे तो एक बार विवेकानंद जी ने कहा कि आप देवी माँ से अपने गले का कैंसर ठीक करने के लिए क्यों नहीं बात करते हो?
हम्म।
उन्होंने बोला कि क्यों देवी को परेशान करेंगे, क्योंकि देवी को बहुत प्यार करते थे। फिर उन्होंने कहा ठीक है कर लेंगे।
हम्म।
तो अगले दिन किया तो देवी ने बोला कि भाई इस कंठ से तुम्हें क्या मोह है, मतलब गले से क्या मोह है, इसी में अटके रहोगे क्या?
हम्म।
आपके मोबाइल पर हर मूवी का
तो आप समझ रहे हैं, क्योंकि वो कर्म तो भुगत नहीं है।
हम्म।
तो रामकृष्ण परमहंस ने उनको बताया कि विवेकानंद जी को कि देखो कर्म तो मुझे भुगतना ही है, जितना ज़्यादा भुगत सकेंगे उतनी जल्दी मैं फ्री होंगे।
रिपोर्टर्स का सबसे बड़ा नेटवर्क हर मुद्दे पर करेगा पड़ताल,
बिल्कुल।
तो इसलिए क्या है, मुझे भोगना ही, वो देवी माँ नहीं है करेंगे, आपको कर्म भुगत के ही आप फ्री हो सकते हैं।
ग्राउंड जीरो से दिखाएंगे हरियाणा का सीधा सच्चा हाल।
इसलिए आप कभी भी ये ना सोचें कि देवी माँ की आप पूजा करने जा रहे हैं तो अब आपका सब फ्री हो जाएगा, आप कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, बैठे बैठे सब कुछ हो जाएगा।
दिन रात होगी ग्राउंड रिपोर्टिंग,
हम्म।
तो ये बहुत बड़ा भ्रम मत रखिएगा, कर्म आपको करें, बस कर्म में सहूलियत मिल जाएगी, सहायता मिल जाएगी आपको।
न रुकेंगे, न थकेंगे, न ही डरेंगे।
तो इस तरह से आप संकल्प करने के बाद सबसे पहले गणपति जी को दीपक जलाकर नमस्कार करके फल फूल मिठाई वस्त्र सुगंध इत्यादि चढ़ाते हुए
Janta TV पर ठोक।
हम्म।
आप उनको नमस्कार करें। और नमस्कार करने के लिए मंत्र है ओम गम गणपतये नमः। और ध्यान रहे कि मंत्र बहुत गाते हुए नहीं बोलना है, ओम गम गणपतये नमः या कुछ ऐसे ऐसे नहीं करना, ओम गम गणपतये नमः, मतलब वाइब्रेशन होना चाहिए।
हम्म।
वो मंत्र का वाइब्रेशन जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे में आप मंत्र बोलिए पाँच बार, ग्यारह बार, इक्कीस बार, इक्यावन बार, एक सौ एक बार, जितनी बार करना है, एक सौ आठ बार, ऐसे करके करिए तो उससे अच्छा रहेगा। मतलब दो से डिवाइड नहीं किया जा सके हो, ऐसा मंत्र आप नहीं बोलना है, मतलब सम संख्या विषम संख्या में करना, सम में नहीं करना है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ऐसे करने के बाद फिर नमस्कार कीजिएगा, गणपति जी से कहिएगा हे गणपति जी कृपा करके आशीर्वाद दें जिससे मैं देवी माँ के स्कंद माता रूप की पूजा आराधना कर सकूं और उनसे उन, उनको प्रसन्न कर सकूं, उनसे फल प्राप्त कर सकूं।
बिल्कुल।
ऐसे करके उनसे प्रार्थना करके उसके बाद नमस्कार करें उनको, उसके बाद फिर देवी माँ की तरफ आएँ।
जी पंडित जी, कोई क्या विशेष मंत्र है माँ को प्रसन्न करने के लिए? क्योंकि अमूमन देखा जाता है कि जब हम बीज मंत्र का उच्चारण करते हैं तो उस दौरान जो इष्ट हैं वो जल्दी प्रसन्न होते हैं और शीघ्र प्रसन्न होते हैं। तो क्या आ, आ, माँ के लिए कोई बीज मंत्र है जिसका उच्चारण जो तमाम साधक हैं, दर्शक हैं, भक्त हैं वो करें और माँ की कृपा उन्हें जल्दी प्राप्त हो जाए?
हाँ, अगर आप भीड़ में जा रही हैं कहीं, अचानक कोई भीड़ में आवाज़ लगाता है पूजा, तो क्या आप मुड़ के नहीं देखती हैं?
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
ये है नाम का महत्व, क्योंकि उस पूजा से आपका संबंध है, मतलब पूजा नाम जो है उससे आपका संबंध है।
जी। बिल्कुल। हम्म।
इसी तरह से एक खास मंत्र का देवी से संबंध होता है, वो बीज मंत्र हुआ उनका, उनका संबंध है।
हम्म।
तो आप जिसको बीज मंत्र कर रही हैं वो देवी का खास कई तरह के मंत्र हैं जो देवी का उसमें नाम सम्मिलित है।
हम्म।
तो उससे अगर आप उसको बार बार बोलेंगे, बार बार बोलेंगे, बार, तो देवी का अटेंशन आपकी तरफ आएगा।
हम्म।
और साथ में क्या होता है, वो एक ऐसे शुभ शब्दों में, जैसे अगर कोई ऐसे बोले कि बहुत अच्छी पूजा, या बहुत अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स देते हुए बोले कि अरे बहुत बहुत सुंदरी पूजा, ऐसे कर बोल देगा कोई, तो आपको ना बहुत अच्छा सा लगेगा, हाँ हाँ क्या बात है, क्या बात है, क्यों बोल रहे, खुश होकर के। और किसी बोलेगा वो बदतमीज पूजा, ओ नालायक पूजा, तो आपको गुस्सा सा आएगा। तो क्या होता है, शब्दों का महत्व है।
हम्म।
आप तमीज़ से, तजीब से, अच्छे संस्कार के साथ जब देवी को, तो देवी को जो शब्द कहते हैं ना, वो अच्छे शब्द कहते हैं। क्या या देवी सर्वभूतेषु
हम्म। हम्म।
माँ स्कंद माता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
हम्म।
ये क्या देवी को, हाँ देवी को आप बता रहे हैं, देवी आप हर जगह विराजमान है, माँ स्कंद माता रूप, उनको नमस्कार करता हूँ, नमस्ते नमस्ते न, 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 देवी सर्वभूतेषु माँ स्कंद माता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै नमस्ते नमस्तस्यै नमस्ते, बार बार बोल रहे हैं, मतलब बार बार नमस्कार कर रहे हैं, तो देवी क्या गुस्सा करेंगे?
अलंकृत, अलंकृत शब्दों का इस्तेमाल करें। जी। हम्म। हम्म।
देवी तो प्रसन्न हो जाएंगे, भाई कितना अच्छा आदर दे रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसीलिए नाम का बड़ा महत्व है।
हम्म।
तो इसलिए मंत्र में नाम डाला जाता है। और उसमें फिर बहुत आसान मंत्र भी बोल सकते हैं कि माँ स्कंद, ओम माँ स्कंद माता रूप नम, नमो नमः करके कर सकते हैं, ठीक है। और माँ स्कंद माता देव्यै नमः, हाँ, ओम स्कंद माता देव्यै नमः, ऐसे मंत्र आप सिंपल सा बना भी सकते हैं, सिंपल सा, बस आदर देना है आपने।
हम्म। हम्म।
ध्यान रहे आप गृहस्थ हैं, कॉम्प्लिकेटेड मंत्र में ना पढ़ें। अगर पढ़ेंगे तो फिर क्या होगा, कैसे ओपन करना है, कैसे क्लोज करना है, उसमें पावर बढ़ जाता है। कई बार बहुत बहुत पावरफुल मंत्र आप कर गए और ठीक से संभालने नहीं आता, तो आपको दिक्कत हो जाएगी।
हम्म।
तो इसीलिए ध्यान रहे बिना गुरु के जाप इस तरह से नहीं करना चाहिए, नहीं तो मुश्किल हो जाती है। एनर्जी तो आ जाएगी लेकिन आप हैंडल नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल।
दूसरा क्या है कि एक मंत्र मैंने बताया है कि सबसे आसान मंत्र है, जो आसा, आसान क्या, आसान तो नहीं है, लेकिन क्या है कि वो यूनिवर्सल है कि आप सभी देवी में कर सकते हैं और बहुत पावरफुल मंत्र है। वो है आ, आपको हम या, मतलब आ, मंत्र जो है मतलब लगातार आप कभी किसी भी किसी भी दिन नौ दिन में किसी भी दिन कर सकते हैं। हुँ? तो उसमें आ, होता है कि आप अगर मंत्र बार बार कर रहे हैं तो क्या होता है, नौ दिन अगर कर रहे हैं आप तो नौ दिन करने से क्या होता है, पूरी तरह से सिद्धि प्राप्त हो, हो जाती है और उसमें आ, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। तो इसलिए क्या है कि आप वो भी कर सकते हैं कि आप मंत्र बोल करके बार बार करके रिपीट करें।
हम्म।
और ध्यान रहे मंत्र बोलते समय अगर आप सामने जल रख लें, एक कटोरे में जल रख लें, तो उसमें क्या क्या है कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट आने लग जाते हैं। मतलब जल क्या है, जल आप पूरा नहीं रखें, कटोरे के अंदर थोड़ा जल रखें, पूरा नहीं रखें, तो उसमें काफ़ी अच्छे रिजल्ट आने लगते हैं। तो उसमें क्या है, मंत्र कैसे कि मंत्र से कटोरा रख लें, उसके अंदर जल रख लें, उसके बाद बोलेंगे कि ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। तो मंत्र सिर्फ मंत्र करने से नहीं होता है, मंत्र है तो पावरफुल, लेकिन जल रहे और गंगा जल रख लेते हैं तो क्या होता है, हर रोज वही जल रहेगा तो अभिमंत्रित होते होते पूरे दिन तक बहुत पावरफुल हो जाएगा। तो ये विशेष ध्यान रखें, मंत्र आपको बताते रहें, लेकिन जल में संग्रहित कैसे करना है ये ध्यान रहे। तो इस तरह से करके आप मंत्र बोलेंगे, वैसे ही करना है, दीपक जलाना है और उसके बार बार उसमें वही चीज़ चढ़ाते रहना है, जैसे फल फूल मिठाई वस्त्र सुगंध चढ़ाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ध्यान रहे आज का जो देवी का भोग है वो केला है, तो केले का केले से देवी प्रसन्न होती है।
हम्म।
एक तो देवी का भोग लगाइए, उसके बाद क्या है कि जो आपको पसंद है वो लगाइए, तो इससे क्या होगा, काफ़ी अच्छा रहेगा, देवी प्रसन्न होंगी और काफ़ी मतलब आसान होगा आपका करना।
हम्म।
तो जो चीज़ें बिल्कुल जेन्युइन है, ऑथेंटिक है उनके लिए वही चीज़ करेंगे तो आप कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स पा सकते हैं,
बिल्कुल। बिल्कुल, और माँ से कनेक्ट भी कर पाएंगे। आप पंडित जी, आ, आ, जो भक्त हैं वो स्कंद माता की जब पूजा कर अर्चना कर रहे हैं, उनकी कृपा प्राप्त करना चाह रहे हैं, तो मेरे ख्याल से उनको ये जानना भी जायज़ हो जाएगा कि माँ शेर के ऊपर सवार हैं और शेर के ऊपर कमल, कमल के ऊपर माँ, इसके पीछे क्या रहस्य है, क्या माँ का महत्व है, उनके स्वरूप का, ये आप दर्शकों को थोड़ा सा मार्गदर्शन करें।
कनेक्ट भी कर पाएंगे। जी देखिए, माँ का जो ये रूप है वो ये रूप है, पहले मतलब कल का क्या रूप था, कल का जो रूप था वो बहुत उग्र रूप था, मतलब वो उत्पन्न करने की क्षमता रखते थे।
जी
आज इनका पुत्र हो चुका है, स्कंद पुत्र, मतलब इनका नाम जो रखा है स्कंद माता, मतलब इनके पुत्र स्कंद जो हैं वो कार्तिकेय भगवान का नाम स्कंद है, तो स्कंद माता, जैसे अगर पड़ोस की किसी लेडी को क्या होगा, मुन्ने की माँ, राजू की माँ, ऐसे कहते हैं ना, तो उसी तरह वैसे ही क्या है स्कंद माता, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो उससे क्या होता है, एक स्त्री को मान दिया जाता है कि इनकी माँ है, आप बार बार एहसास दिलाया जाता है आप माँ हैं, तो माँ का मान दिया जाता है।
हम्म।
तो इस तरह इनको माँ का मान दिया गया। ये रूप बहुत प्यारा रूप है। आप देखिए इसमें अस्त्र शस्त्र वगैरह नहीं दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि देवी को ज़रूरत नहीं है अस्त्र शस्त्र की, बहुत प्रेम में और बहुत ही ममतामयी रूप है ये।
हम्म। हम्म।
इसमें क्या है कि आप देखिए पुष्प हैं और एक में बैठे हुए हैं, स्कंद बैठे हुए हैं, तो इसलिए क्या है कि वर देते हुए, तो क्या हो रहा है कि ये रूप ऐसा है जिसमें कि आपको बहुत आशीर्वाद मिल रहा है, प्यार मिल रहा है। और अब इसमें ध्यान रहे कि जो इनके पुत्र हैं स्कंद कार्तिकेय भगवान, वो बहुत पावरफुल है, उनके गोद में बैठे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
तो आज का रिजल्ट बहुत ज़्यादा रिजल्ट कार्तिकेय भगवान देते हैं। तो मतलब आप जब पूजा करते हैं तो उसमें क्या होता है, अगर कोई तकलीफ है, कोई बहुत विपत्ति है, तो कार्तिकेय भगवान भगवान भी आपकी सहायता करते हैं, आपकी मदद करते हैं और देवी माँ का आशीर्वाद तो मिलता है।
हम्म। हम्म।
तो माँ के गोद में बैठा हुआ बच्चा कितना पावरफुल होता है आप तो जानते ही हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसमें क्या होता है, उससे उससे पावरफुल तो कोई है ही नहीं। तो इसलिए क्या है कि आज स्कंद जो उनके पुत्र हैं वो बहुत ही पावरफुल तरीके से आपकी मदद करते हैं।
जी।
देवी शेर पे बैठी हैं और शेर के ऊपर कमल, कमल के ऊपर देवी बैठी हैं। ऐसा किस लिए कि शेर तो सवारी इनकी है ही, मतलब पावर तो उनका कहीं गया नहीं, लेकिन कमल पे मतलब बहुत कंफर्टेबल, बहुत ही सौम्य रूप में है, बहुत ही ममतामय रूप में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए बहुत एक बहुत अच्छा सा माहौल है, प्यारा सा माहौल है और मातृत्व वाला प्रेम इसमें आज का देवी का रूप है।
हम्म। हम्म।
और देवी माँ को आज पूजा करते हैं, इसमें बुध ग्रह का रिजल्ट बहुत अच्छा आता है।
हम्म।
कल मैंने बताया था सूर्य और बुध का बताया था, उसका कारण क्या है। कल सूर्य की पूजा करने से सूर्य का ग्रह की शांति देवी से मिलती है, क्योंकि देवी सूर्य में वास करने वाली, सूर्य को कंट्रोल करने वाली हैं। लेकिन बुध का क्यों होता है, क्योंकि बुध हमेशा ज्योतिषीय हिसाब से बुध ज़्यादातर बुध अस्त होता है सूर्य के साथ।
हम्म।
तो क्या होता है, जब अस्त हो जाता है कोई भी ग्रह, जब बुध या कोई भी ग्रह अस्त हो जाता है, उसका फल सूर्य भगवान देते हैं।
अच्छा, ठीक है।
ठीक है, तो क्या होता है, बुध का रिजल्ट कैसे आएगा। अब सूर्य भगवान बुध का रिजल्ट भी देंगे, तो आप सूर्य भगवान की पूजा करें तो बुध का भी, तो बुध की प्रॉब्लम है मान लो किसी को, तो बुध का रिजल्ट पाने के लिए सूर्य भगवान की पूजा करेंगे तो बुध के भी रिजल्ट आ जाएंगे। तो आज भी हाँ बुध को नियंत्रित करते, बुध के रिजल्ट आएंगे आएंगे, बुध करेंगे।
हम्म, तो आज माँ बुध को नियंत्रित करती हैं।
कल कल आपने सूर्य का कर लिया है और बुध का रिजल्ट भी आपको मिला, और आज बुध को करेंगे तो बुध को सशक्त कर लीजिए। अब बुध का जो दोष था वो खत्म हो गया, लेकिन अब सशक्त करना है तो आज पावरफुल करने के लिए तो देवी माँ पावरफुल कर देंगे। बहुत सौम्य रूप है ना, बुध ग्रह बहुत सौम्य ग्रह होते हैं, तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे।
हम्म।
ये बहुत अच्छी बात है आज के दिन के लिए।
जी, वो तमाम कौन से जातक हैं पंडित जी जो माँ की आराधना करें, उनको अगर शीघ्र जो है सिद्धि प्राप्त करनी है या फिर माँ की आराधना करना है, तो कौन से क्षेत्र के ऐसे लोग हैं जो कि किसी विशेष समस्या से ग्रसित चल रहे हैं जो माँ की आराधना करें और उनको रिलीफ मिल जाए तुरंत?
जी देखिए, आज का रूप है, आज का देवी का रूप जो है मातृत्व वाला है। तो आ, कोई व्यक्ति अगर किसी के आ, संतान से कष्ट हो रहा है या संतान हो ही नहीं रही है, संतान प्राप्त करना चाहते हैं, तो देवी का इस रूप में करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि कार्तिकेय भगवान बहुत अच्छे पुत्र हैं, मतलब माँ के माँ के अच्छे पुत्र हैं।
हम्म।
तो अगर कोई व्यक्ति डरता है कि नालायक ना हो जाए, क्योंकि बच्चे का पता नहीं, ये तो एक लॉटरी जैसे ही होता है कि बच्चा पैदा हुआ आगे क्या करेगा किसी को पता नहीं है, तो बहुत बड़ा रिस्क होता है, डर भी लगता है कि पता नहीं मेरा बच्चा कैसा निकलेगा।
हम्म। हम्म।
तो इसके लिए अगर स्कंद माता देवी की पूजा करेंगे तो जैसे कार्तिकेय भगवान उनके पुत्र के रूप में पैदा हुए थे, तो वैसे ही आपको भी एक अच्छे पुत्र की प्राप्ति हो सकती है। पुत्र की प्राप्ति होगी या पुत्र की प्राप्ति होगी, ये भी उस पर डिपेंड करता है कि आप किसका आशीर्वाद मिला है या किस तरह के आपके कर्म हैं। तो इसलिए देवी माँ से आप प्रार्थना करके पिछले जन्म के कर्मों को ठीक करने के लिए क्षमा मांगे कि अब तक के सारे जन्मों के पापों दोषों के लिए क्षमा करके मुझे एक पुत्र या पुत्री जो भी चाहिए आप प्रदान करें, जिससे मेरा जीवन आगे अच्छा रहे।
हम्म।
तो ये हो गया। दूसरा साथ में क्या होता है कि पारिवारिक जीवन में सौहार्द के लिए, प्रेम के लिए, क्योंकि देवी ममतामयी है, तो उनसे प्यार सौहार्द मांगे कि सभी आपके बच्चे मिल करके आपके साथ रहें, प्यार से रहें।
हम्म।
दूसरी बात है कि ये देवी का ऐसा सौम्य रूप है, कोई व्यक्ति कहते हैं माँ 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 दुर्गा, माँ काली ऐसे कुछ बोलते रहते हैं, लेकिन माँ का भाव कैसे आएगा? माँ का भाव तभी आएगा ना जब आप मातृत्व रूप में माँ सामने हो आपके।
हम्म। बिल्कुल।
हमेशा तो उग्र रूप में रहती है, मतलब कभी तलवार लेके कभी कुछ लेके, तो अस्त्र शस्त्र के साथ यही रूप ऐसा है जो आपके सामने, आप माँ तो बोल रहे हैं लेकिन माँ के रूप में कब आती है? माँ के रूप में अभी है।
हम्म।
तो आप माँ बोलें तो आज के दिन माँ की तरह से उनको स्वीकार करें, आप भी अच्छे संतान बनने के लिए कोशिश करें और बोले कि हे देवी माँ, अपना अपने पुत्र या पुत्री आप जो भी हैं उसके से बोले कि मैं मुझे अपने पुत्र के रूप में स्वीकार करें या पुत्री के रूप में स्वीकार करें और मुझे माँ की तरह प्यार दें, मुझे माँ की तरह आशीर्वाद दें।
हम्म।
तो आज अपने देवी के साथ माँ का संबंध बनाना है।
हम्म।
साधक जो माँ का संबंध नहीं बनाते हैं, जो देवी के रूप में किसी रूप में करते हैं, तो वो क्या है कि वो उनको आवश्यकता नहीं है, वो वो उनको पता है क्या करना है। लेकिन जो घर गृहस्थ वाले हैं वो आज के दिन माँ का संबंध बना सकते हैं। तो इससे बहुत आसान हो जाता है जब देवी के साथ माँ का संबंध बन जाएगा। जैसे रामकृष्ण परमहंस के साथ काली का माँ का संबंध माँ पुत्र का था, तो उसमें क्या है वो बहुत आसान था, वो कुछ भी बोलते थे माँ कभी भी आ जाते थे, उनके लिए वही नहीं करना पड़ता कि विशेष विधि हवन यज्ञ करेंगे तब देवी उपस्थित, देवी तुरंत आ जाती थी।
हम्म।
माँ कहाँ गई कहाँ गई तो माँ आ जाती थी।
हम्म।
तो क्योंकि माँ है ना, बच्चे के लिए कभी भी आ सकती हैं।
हम्म।
तो इसलिए क्या है कि ये बहुत प्यारा संबंध होता है। अगर जीवन में आगे सफलता चाहिए, ज़्यादा सहयोग चाहिए और आपको लगता है कि देवी से जुड़े, तो आप माँ के रूप में जुड़ सकते हैं। बहुत अच्छा रहेगा आज के दिन पूजा करने से।
बिल्कुल।
जी।
आ, पंडित जी, जब हम कल बात कर रहे थे कुष्मांडा देवी की हमने बात करी थी, तो देवी उग्र थी और वो बलि मांगती थी, लेकिन कुम्हड़ी की बलि उनको देनी पड़ती थी।
जी। जी।
तो क्या स्कंद माता के लिए भी कोई विशेष भोग या फिर बलि का प्रावधान है?
नहीं, बलि का प्रावधान नहीं है, क्योंकि आज तो देवी बहुत सौम्य रूप में, आज तो उग्र रूप में है ही नहीं, तो उनको शांत करने की आवश्यकता नहीं है। आज कुछ देना है तो अहंकार की बलि दे दीजिए, मतलब क्रोध को, अहंकार के, कि ये आपने करना ही नहीं है, क्योंकि देवी माँ इतने ममतामय रूप में कि जितने प्यारे आप बनेंगे ना, जो बच्चा बहुत प्यारा होता है उसको गले से लगा लेते हैं।
जी। बिल्कुल।
कोई भी स्त्री अगर अगर छोटा सा प्यारा सा बच्चा आपके सामने तो आप भी गले से लगा लेंगे।
बिल्कुल।
तो आप छोटे से बच्चे बन करके अबोध बालक की तरह से निर्मल हृदय से बन जाइए, बस समर्पित कर दीजिए अपना सब कुछ, अहंकार क्रोध जो कुछ था बुराई थी, और देवी माँ देखेंगे बड़ा निर्मल सा बड़ा अच्छा स्वच्छ मन से बच्चा बैठा, तो उसको आपको भी आपके करीब आएंगी और आपको देवी प्राप्त हो जाएंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है आज के लिए। तो आज बलि नहीं करनी है, बस ये है कि केला का भोग देना है, केला देवी को प्रिय है।
बिल्कुल।
और अगर आप केला आप डायरेक्ट ऐसे देने में अच्छा नहीं लगता तो आप पिछली जितनी पूजन के लिए मैंने भोग बताया है, जैसे कि शक्कर बताया है, दूध बताया है, घी बताया है, इनको मिला करके आप कुछ बना कर सकते हैं।
हम्म।
मतलब केला आज ऐड करना है आपको तो अच्छा रहेगा।
हम्म।
ये सब वैसे भी ठीक है, केला बहुत पौष्टिक होता है, तो जितने आपके भोग मिलेंगे देवी के, सब भोग में विशेष बात है कि वो चीज़ें खाना सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है।
बिल्कुल।
तो अगर आप सभी चीज़ें खाया करें जीवन में तो बहुत कमियां नहीं होंगी जो होती हैं आजकल, डेफिशिएंसी नहीं होंगी।
हम्म। जी जी।
जी।
पंडित जी, पूजा के समय हमने जो है जप की बात करी थी, तो क्या स्कंद माता के लिए भी जप का कोई प्रावधान है?
हम्म।
और अगर भक्त जप करें तो कितने माला जप करना चाहिए उन्हें, ये आप मार्गदर्शन कर दें।
देखिए, जप का तो मैंने बताया कि नवार्ण मंत्र जो बताया, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ये आप लगातार शुरू से जप करते रहेंगे तो अच्छा रहेगा।
हम्म।
एक ही मंत्र जप करने के लिए करना चाहिए। देवी को, देवी को नमस्कार करें, देवी को स्वरूप को मान देने के लिए, उस रूप के साथ जुड़ने के लिए आप विशेष मंत्र उनके नाम का करते हैं। लेकिन अगर ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे करते हैं तो क्या होता है, ये एक ही मंत्र लगातार 9 दिन तक करने से पावर उसका बढ़ जाता है और जल भी सामने रख करके करते हैं उसमें संग्रहित हो जाता है।
हम्म।
और जब लास्ट में जब Navaratri में नौवां दिन होता है माँ सिद्धिदात्री का, उस दिन उस मंत्र उस, उस जल को अपने ऊपर लेना चाहिए, मतलब छिड़कना चाहिए और बाकी पी भी जाना चाहिए और संभाल के रख भी लेना चाहिए। तो इससे क्या सिद्धिदात्री मतलब जितना आपने मंत्र जाप किया उस सब की सिद्धि आपको प्राप्त होती है।
हम्म। हम्म, वो जल अभिमंत्रित हो जाता है।
लोग ज़्यादातर अष्टमी करके पूज के छोड़ देते हैं तो उनको पता नहीं होता है।
जी पंडित जी, मेरा आखिरी सवाल है, इसका जवाब बहुत जल्दी से आपको देना पड़ेगा कि तमाम जो भक्त हैं माँ को प्रसन्न करने के लिए क्या किसी विशेष रंग का इस्तेमाल करें?
जी हाँ, आज के लिए जो है वो देवी का तो कोई भी रूप हो सकता है क्योंकि आज देवी माँ के रूप में है, लेकिन आप नीला पहनेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। नीला कलर आज के लिए बहुत अच्छा है, आपने तो पहना भी है नीला कलर <laughs> तो इसलिए क्या है कि ये आप मतलब आशीर्वाद के पात्र बन जाते हैं आसानी से, क्योंकि उनका जो बहुत कूल है, तो इसलिए आज नीला रंग देवी के लिए बहुत अच्छा होता है।
जी। बिल्कुल। हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी, आपने इतना विशेष मार्गदर्शन किया तमाम दर्शकों का, और हम ये उम्मीद करते हैं कि ये कार्यक्रम लगातार तमाम दर्शकों के लिए लाभकारी बना रहेगा और यूं ही उनको मार्गदर्शन मिलता रहेगा।
धन्यवाद आपका।
तो Janta TV की ये कामना के साथ हम अलविदा लेते हैं आपसे कि माँ की असीम अनुकंपा आप पर बनी रहे।